हेलो दोस्तों, आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे जब कभी भी आपका डेबिट कार्ड ब्लॉक हो जाता है या फिर किस कारण वजह से आप उसको ब्लॉक करवाते हैं या फिर वो कहीं गुम हो जाता है, तभी आप लोग न्यू डेबिट कार्ड के लिए कैसे अप्लाई करें उसके बारे में हम बात करेंगे आज की वीडियो में। नमस्ते, मैं हूं दीप्ति, आप लोग देख रहे हैं Tech Dipti. वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अगर आप लोगों की कभी क्रेडिट कार्ड लॉस हो जाता है या फिर क्रेडिट कार्ड ब्लॉक होता है किसी कारण वजह से कुछ गलत ट्रांजैक्शन होता है, तभी आपको कार्ड अपने कार्ड को ब्लॉक करना पड़ता है।
तो उस कंडीशन में आप कैसे फ़ोन करके अपना कार्ड ब्लॉक कर सकते हैं वो जानने के लिए आप लोग ये आई बटन वाला वीडियो देख सकते हैं। साथ में उस वीडियो की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगी, वहां से आप उसको चेक कर सकते हैं। अगर आपका नया क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड खुद से नहीं आता है तो फिर उस कंडीशन में आप कैसे उसको अप्लाई कर सकते, उसके बारे में हम लोग जानेंगे आज की वीडियो में। आप बस दो मिनट में उसको अपने आई मोबाइल ऐप से अप्लाई कर सकती है। तो फिर चलिए वीडियो शुरू कर।
आपको पहले अपनी आई मोबाइल ऐप में लॉगिन कर लेना है और आपको पहले अपनी अकाउंट का ऑप्शन मिलेगा और वहाँ आपको डेबिट कार्ड के ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ डेबिट कार्ड पर क्लिक करेंगे और यहाँ आप जब नीचे स्क्रॉल करेंगे यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाएगा मैनेज डेबिट कार्ड के अंदर री इश्यू डेबिट कार्ड, ये ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है।
फिर आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का पेज देखने को मिलेगा। यहाँ से आपको अपने अकाउंट नंबर सिलेक्ट कर लेना है,
कस्टमर नेम सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको जो भी पुराना एड्रेस बैंक में होगा वो आ जाएगा, मोबाइल नंबर आ जाएगा और नीचे आपकी ईमेल आईडी आ जाएगा। यहाँ आप चार्जेस पे क्लिक करेंगे तो फिर देखिए यहाँ चार्जेस दिखा रहा है, आपको 200 देना पड़ेगा प्लस जीएसटी कार्ड को रीइश्यू करने के लिए, और 150 देना पड़ेगा आपको शहर के लिए और 99 देना पड़ेगा गांव के लिए एक्स्ट्रा 200 के बाद। ये कार्ड को अप्लाई करने के बाद आपका जो पुराना कार्ड है वो ब्लॉक हो जाएगा। अगर आपका कार्ड पहले से ब्लॉक हो चुका है तो फिर ठीक है, आप न्यू कार्ड के लिए यहाँ से अप्लाई कर सकते हैं। मैं सबमिट नहीं कर रही हूँ क्योंकि मुझे अब, अभी अपना कार्ड न्यू कार्ड मुझे नहीं चाहिए। तो फिर ये था आज का वीडियो। आशा करती हूँ वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए।